हाई फ्रेंस ये साल की आखरी पूर्णिमा है 26 तारिक को 26 देसंबर को और इसकी सबसे इंपरन बात ये है कि ये ट्यूजडे को पढ़ रहा है मंगलवार को तो अब जब ये मंगलवार को पढ़ रहा है तो आपको एक बात बता दूँ 2024 जो एर है वो साटन गवर्न है ओके श मंगलवार को पढ़ रही है इसको आप हनुमान जी के नामों के साथ इस्तमाल करेंगे कुछ लिखेंगे तरीका मैं बता रही हूं अभी आपको की कैसे लिखोगे अपनी अपनी जितनी भी विशेज है मल्टिपल विशेज आप सारा कुछ लिखिए और मैं क्यूं बोल रह जादा मैनिफेस्टेशन हुई हैं एक ने मुझे अपना लेटर का पूरा एक स्क्रीन शॉट बेजा है और उस लेटर में येस जैसे जैसा मैंने बताया था कि जैश्री राम से अपने लेटर की शिरुवात कीजिए ओम हनुमते नमाह मंत्र लिखिए इसके बाद बजरंग को इस बार आप क्या करोगे इस बार आप अगेन हनुमान जी के बारा नामों के साथ स्क्रिप्टिंग करोगे और उनके बारा नाम कौन से हैं हनुमान अंजिरी सुत वायुपुत्र महाबल रामेश्ट फालगुन सखा पिंगाक्ष अमित विक्रम उदधी क्रमन सीता शोक विनाशन लक्ष्मन प्रांडाता दश ग्रीव दर्पहा ये उनके बारा नाम हैं ये बारा के बारा नाम आप एक लेटर में लिखोगे सबसे पहले अपने जो लेटर की शुरुवात आप करोगे वो इन ही नामों से करेंगे आप इसकी स्क्रिप्टिंग करने के बाद आप रेट कलर के पैन को इस्तमाल करेंगे लिखने के लिए प्लेन पेज लीजिए उसमें ये सारे नाम लिखिए ये आप 26 तारीक को करोगे किस वक्त सुभा नहाद हो करके अच्छे से और फिर अपने मंदिर के पास बैठके एक दिया जलाई और वहां पे इस लेटर को लिखि ठीक है इसके बाद 2024 में जो आने वाला है कुछ दिनों में आप एंटर करने वाले हो उस साल में आपकी कौन-कौन सी विशस चाहते हो आपकी manifest हो जाए पूरी हो जाए क्या-क्या मिलना चाहिए आपको health, relationship, money, job, success क्या वो सारी चीज़ें आप उस लेटर में request की तरहा लिख इसमें ओके सो इस तरह से आप ये लेटर लिखोगे लिखने के बाद आप इस लेटर का करोगे क्या अग्याइन जैसे मैंने पिछली बार बोला था वैसे ही करोगे इस लेटर में आप कम से कम कुछ भी नहीं तो 11 रुपे रखिए 11 वैसे भी शगुन होता है और 11 नंबर हम पर जो भी करेंसी है उस करेंसी का अगैन आप 11 ही रखोगे इसके अंदर ओके सो 11 रुपे वो रखोगे इसके अंदर और इस लेटर को आप कर दोगे फोल्ड अच्छे से फोल्ड करके आप इसमें एक मॉली से इसे बांद दीजिए ओके या फिर अगर रेड दागा आपके में रहते हैं तो क्या करें इसका तो फिर आप इस लेटर को अपने पास रखिए कभी भी जब आप किसी मंदिर में जाएं जहां पर बजरंग बली हो उनके चरणों में आप इसको रखिए थोड़े दिर के लिए रखे इस लेटर को अपने पास सेफ रखिए जैसे जैसे आ आप प्रिशाद बजरंग बली को चढ़ाओगे ठीक है बहुत सिंपल है बहुत इजी है लेकिन हाँ बहुत एफेक्टिव है चीजें मैनिफेस्ट होती हैं बस वो थोड़ा सा जेन्मेन भी होनी चाहिए कुछ ऐसे विशेस नहीं जहां पे कि आपको पता होके चीजें नहीं हो सकती हैं और आप वहां पे काम करें किसी ने मुझे से बात की थी जिनका कहना था कि उन्होंने आइमेन उनका किसी के तरफ कोई आकर्शन हुआ है और वो अल्रेडी फैमिली में हैं बच्चा है बीवी है सब कुछ है और फिर मैनिफेस्ट करना चाते हैं क्या ये मैनिफेस्टेशन कभी भी होगी कभी भी नहीं होगी इसलिए बोल रही हो कि प्लीज अपनी अपनी wishes के साथ बहुत true and faithful रही है ऐसे नहीं कि कुछ भी आप सोच लें और उसको लिख दें इसमें और वो मैनिफेस्ट हो जाएगा नहीं होगा आपकी wishes बहुत सही होनी चाहिए and yes जिनको आप letter लिख रहे हो उनको भी सब पता है कि आपके लिए क्या सही क्या गलित है उसी हिसाब से बट still आप अपनी जितनी भी wishes है like marks manifest करने हैं बहुत ओको job manifest करना है competitive exams manifest करने है आगे बढ़ना है शादी manifest करने है बहुत से लोगों की है कि कोई रिष्टे ही नहीं आ रहे वो भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है आप अपनी multiple wishes अस letter में लिखे लिख करके letter को yes ओम हनुमते नमा से आप बंद करिए जैश्री राम जरूर लिखे बिना राम जी के तो हनुमान जी का कोई letter successful हो इनी सकता वो लिख करके आप इसको letter को fold करके और जैसे मैंने बताया है वैसे रखना है periods में क्या इस letter को लिख सकते हो periods में आप इस letter को नहीं लिखेंगे periods में फिर आप simple normal सी scripting कीजिए जब आप periods से over हो जाएं तब फिर किसी मंगलवार को आप same ऐसे ही letter लिख करके रख सकते हैं बट ये पूर्णिमा है तो पूर्णिमा की दिन आप बजरंग बली का ये काम ज़रूर करेंगे इसके अलावा yes full moon है now full moon बहुत अच्छा है आपके सारे scripting के लिए सारे technique स्टार्ट करने के लिए एक जो important है technique वो vision board मैंने थोड़े दिन पहले ही बोला था कि अपने लिए vision board बना के रखिये 2024 के लिए तो I hope सब के vision boards ready होंगे नई जेनों ने बनाए है पूर्णीमा बहुत अच्छा देन है अपने अपने vision boards ready कीजिए और इसके अलावा magic boxes magic boxes में जेन लोगों ने भी अपने लिए affirmations डाली है 2024 के लिए नए सिरे से affirmation डाली है और उसको इस full moon पे charge जरूर करेंगे आप लोग अपने अपने crystals जेने लोगों ने भी crystals लिए है वो सारे crystals आप लोग dry salt मतलब salt water में mud डालिए color fade हो जाता है पहले भी बोला है मैंने सिरफ dry salt में अगर pink salt available है तो उसमें रखिये नहीं तो घर में normal salt है उसमें रखिये रख करके राद भर के लिए छोड़ दीजिए या फिर आप चाहें तो moonlight में भी राद भर के लिए रख के छोड़ सकते हैं सुबा उठा के पानी से wash कीजिए affirmation दीजिए अपने wish के regarding और पहन लीजिए positive mindset रखिये crystals आप लोगों के चक्रास पे work करते हैं आप लोगों को yes strength and positivity देते हैं all right so yes काफी सारी चीज़ें हैं करने के लिए क्योंकि नए साल की तरफ बढ़ रहे हैं so पूर्णिमा में ये हनुमान जी का technique आप लोगों को करना है साथ में questions आप लोग put करने लगते हैं Goddess Hikate के ritual कर सकते हैं Goddess Hikate के rituals जैसे normal करते हैं वैसे करिये लेकिन Goddess Hikate का ritual हम new moon पे करते हैं तो new moon पे ही best रहेगा अभी का पूर्णिमा जो है वो बजरंग बली के लिए है so बजरंग बली के जितनी हो सके आप ये बारा नामों की chanting शुरू कर सकते हो जाब कर सकते हो रात में रोज सोने से पहले इन बारा नामों को बोल के सो मान्यता यह है कि जो भी इनसान इन बारा नामों का जाब करके रात में सोता है उसके life में जितने भी rivals होते हैं दुश्मन वो सारे खतम हो जाते हैं अब ये दुश्मन कौन है भाई दुश्मन is not कि कोई अगर हमारा सिर्फ बुरा ही कर रहा है तो वो ही एक दुश्मन है दुश्मन हमारे खुद के भी भाव होते हैं जो negative thought है हमारा डर, desperation, fear, anger ये सब भी तो हमारे बुगारते हो ठीक है और मैंने इसमें अब भी थोड़े दिन पहले एक shots डाला था जिसमें था सीता शोक वैनासन जो इनका एक नाम है वो नाम आप लोग अपने relationships के लिए इस्तमाल कर सकते हो, उसको लिख सकते हो scripting कर सकते हो उसकी और अपनी wishes लिख सकते हो नहीं तो उसका जाब कर सकते हो और intention सर्फ इतना कि आपका भी मिलन वैसे ही हो जाए जैसे कि Bajrangbali ने राम जी को सीता जी से मिलाया था, तो आपका ये जो दूरियां हैं आप लोगों के relationship में misunderstandings हैं, parents नहीं मान रहीं सब चीजे ठीक हो और आप सब वापस से एक हो जाएं, okay so that's all for this full moon and yeah, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और भी कई सारे techniques करते चले जाएंगे so that's all, thank you so much and God bless you